organic farming का नाम तो हम सबने सुना है और एक मन में भ्रांति भी बनी हुई है कि organic farming में मेहनत ज़्यादा होती है और उत्पादन बहुत ही कम होता है। लेकिन इंदौर के इस व्यापारी ने लॉकडाउन में अपनी छोटी सी पुश्तैनी ज़मीन में organic farming करना शुरू किया और आज वे लाखों रुपए कमा रहे हैं। उनके अनुसार इसमें बहुत ही कम खर्च लगता है और उत्पादन धीरे धीरे बढ़ता है, जो कि काफ़ी प्रॉफिटेबल होता है।
नमस्कार मित्रों, हम organic खेती कर रहे हैं। लॉकडाउन के बाद 2019 से हम अपनी पुश्तैनी ज़मीन को सुधार कर, जो करीबन चार बीघा है, एक बीघा में हम खेती कर रहे हैं, organic खेती कर रहे हैं। हम organic खेती में वेस्ट डिकम्पोजर, सरसों की खली, अमृत जल जो कि गाय के गोबर और गौमूत्र से बनाया जाता है, तथा नीम, धतूरा, सूरजना फली इत्यादि ऐसे खरपतवार पौधे आठ दस तरह के, जिसे पशु पक्षी नहीं खाते हैं, उनके पत्ते ढाई ढाई किलो लेकर उसके अंदर वेस्ट डिकम्पो दस लीटर वेस्ट डिकम्पोजर में इसकी चटनी बनाकर हम डाल देते हैं और बीस दिन बाद यह छान कर उसका स्प्रे पौधों में करते हैं तो उससे कीट पतंगे का नुकसान नहीं होता है। यह बहुत अच्छा कीटनाशक है, इससे खेती पर भी किसी प्रकार का दुष्परिणाम नहीं होता है। अभी हमने अपने खेत में हरा खाद यानी ढेंचा बोया है। इसे कच्चा ही ज़मीन में हाँक देते हैं, इससे ज़मीन में हरा खाद मिल जाता है तथा फसल बहुत अच्छी आती है। इस प्रकार से हम वेस्ट डिकम्पोजर, हरा खाद, सरसों की खली, गौमूत्र, गाय का गोबर तथा सरसों की खली का उपयोग करके काफ़ी अच्छी पैदावार ले सकते हैं। organic खेती करना बहुत सरल है। लोग कहते हैं कि इससे फसल नहीं आएगी, नहीं, फसल थोड़ी कम ज़रूर होगी, परंतु उससे ज़्यादा आपका खर्चा बच जाएगा। कीटनाशक का, रासायनिक खादों का कि आपका खर्चा बच जाएगा। थोड़ी मेहनत ज़रूर लगेगी, परंतु फसल बहुत अच्छी आएगी। आप स्वादपूर्ण सब्जियां, फल, फ्रूट्स ले सकते हैं। इस प्रकार से यदि किसी को भी organic खेती करने के बारे में किसी भी प्रकार की सहायता चाहिए तो मैं अप, अपनी सेवाएँ उपलब्ध करा सकता हूँ। मैं किसी प्रकार का शुल्क नहीं लेता हूँ। organic खेती कीजिए और अपने शरीर को अपने रोग मुक्त होकर अपने स्वस्थ समाज का स्वस्थ समाज का बनाने में सहयोग करें। धन्यवाद।